हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस Video में। तो आज मैं आपको स्लिट्स का Joint Lace के साथ बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन दिखाऊंगी। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना हमें सेम कुर्ती वाले फैब्रिक से ना स्लिट्स के जितनी एक पट्टी कट करनी है। तो ये मैं आपको बता दूं ये आपने कितनी चौड़ी कट करनी है। ये पट्टी लगभग दो इंच चौड़ी रखी है मैंने, ये देखिए, और लंबाई में ये स्लिट्स से लगभग दो इंच ज़्यादा लेनी है आपने। और मैंने इस पट्टी की ना उल्टी साइड पे ऐसे पेपर पेस्टिंग लगा ली है प्रेस के साथ, ये देखिए। अब मैंने दोनों तरफ से ना इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए एक एक पैर अंदर की तरफ इसे ऐसे फोल्ड करके ना हमने प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो इस पट्टी के बीच में ना हमें ये वाली लेस स्टिच करनी है। आप दो किनारी वाली कोई भी लेस यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो पट्टी को ऐसे खोल के रखेंगे और लेस को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए पट्टी को हम बंद कर लेंगे और यहाँ पे एक किनारी की सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमने इस लेस को ना पट्टी के साथ स्टिच कर लिया है, ये देखिए। और दूसरी तरफ से भी देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। अब हमने दूसरी साइड वाले स्लिट्स के लिए भी पट्टी और लेस इस तरीके से रेडी कर लेनी है। तो ऐसे मैंने एक तरफ के स्लिट्स के लिए ना ये दो पट्टियाँ ऐसे रेडी कर ली हैं। तो सबसे पहले ना हमें अपनी पट्टी और लेस की ना चौड़ाई देखनी है कि हमें कितनी रेडी करनी है कुर्ती पे। तो ये लगभग ना सवा इंच के करीब हमारी कुर्ती पे रेडी होगी। इतनी तो लेस हमें दिखानी ही है, इतनी हमारी दब जाएगी और ये लेस और पट्टी इतनी दिखाई देगी। तो एक इंच दो पॉइंट हमें लेस और पट्टी दिखानी है, तो उस हिसाब से ना हमें अपने स्लिट्स में से मार्जिन कम करना होगा। तो ये हमारी कुर्ती है और ये इसकी हिप वाली साइड है। हिप में हमने मार्जिन एक्स्ट्रा नहीं लेना है। जो हम स्लिट्स में मार्जिन लेते हैं ना एक्स्ट्रा फोल्डिंग का डेढ़ इंच का, वो हमने बिल्कुल नहीं लेना है। इवन इसमें से भी हमने कम करना है अपना मार्जिन। तो एक्स्ट्रा मार्जिन को हमने कैसे कट करना है, ये देखिए एक इंच दो पॉइंट की हमारी लेस और पट्टी दिखाई देगी ना, हमने यहाँ से एक एक इंच ना एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर देना है। तो ऐसे हमने यहाँ से ना एक एक इंच सीधा सीधा मार्क कर लेना है नीचे तक। तो ये कुर्ती की फ्रंट और बैक दोनों ही है, यानी कि चार पार्ट्स में हमने इस तरीके से कुर्ती को फोल्ड करके रखा हुआ है। तो ये डिज़ाइन ना हमारी कुर्ती स्टिच करने से पहले तैयार होगा। ऐसे हमने एक इंच को सीधा सीधा मार्क कर लिया। अब हमने ना यहाँ से ऐसे ट्रायंगल बनाना है इसका, इस तरीके से ऐसे यहाँ से ट्रायंगल बना लिया। अब हमने ना ये वाले मार्जिन को यहाँ से कट कर देना है। तो मैं यहाँ पे कुर्ती के चारों पार्ट्स को ना एक साथ ही कट कर रही हूँ ताकि बिल्कुल बराबर आए हमारी ये लेस और पट्टी। अब हमने ना यहाँ पे एक छोटा सा कट लगाना है इस तरफ, ऐसे ऐसे कट लगाना है। तो ऐसे कट लगा के ना हमें स्लिट्स वाले मार्जिन को ना यहाँ से ऐसे ऐसे ना फोल्ड करते हुए ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है, लगभग दो दो पैर। तो सारे स्लिट्स को ना हमने ऐसे ही प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है और यहाँ से भी ना इसका ऐसे ट्रायंगल बनाते हुए इसे भी प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो अभी मैं आपको अपने स्लिट्स प्रेस करके अच्छे से दिखाती हूँ।
तो जो मैंने स्लिट्स में से मार्जिन कट करके दिखाया था ना, उसे ऐसे मैंने फोल्ड कर लिया है, नीचे तक प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। अब हमने लेस के साथ जो पट्टी रेडी की है ना, उसे हमने यहाँ पे स्टिच करना है। तो ऐसे हमने अपनी कुर्ती को सीधा करके रखना है और लेस और पट्टी को ना इस तरीके से ऐसे ऐसे इसके नीचे रखेंगे सेट करके और यहाँ पे ना बिल्कुल इसके किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए, एक स्लिट्स पे ना हमने लेस और पट्टी इस तरीके से स्टिच कर ली है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। अब हमने दूसरी साइड वाले स्लिट्स पे भी ना लेस और पट्टी ऐसे ही स्टिच कर लेनी है। तो इस साइड वाली पट्टी को ना हम नीचे घेरे वाली साइड से शुरू करेंगे स्टिच करना। तो ऐसे हमने दूसरी साइड वाले स्लिट्स पे भी लेस और पट्टी इस तरीके से स्टिच कर ली है। अब हमें ना कुर्ती के दोनों पार्ट्स को ना आपस में स्टिच करना है। तो कुर्ती की फ्रंट साइड को ना हम बैक साइड के ऊपर इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे। यहाँ से बिल्कुल बराबर रखने हैं हमें अपने स्लिट्स और यहाँ पे ना सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हम हिप से सिलाई शुरू करेंगे ऊपर चेस्ट तक। तो ये देखिए हमने कुर्ती को ना एक साइड से ऐसे स्टिच कर लिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारे स्लिट्स में और ये डिज़ाइन भी कितना खूबसूरत लग रहा है और आजकल ये काफ़ी ट्रेंडी भी है। और ये देखिए पीछे से भी हमारी ये कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। तो आप भी ये स्लिट्स का डिज़ाइन अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.